नमस्कार, जय माता की। कैसे हैं आप सब? मैं हूं सोनी और आज मैं आपको लेकर आ गई हूं sadar bazar की green market में, जहां पर आपको कपड़े ही कपड़े नज़र आते हैं। यहां पर मैं आपको रास्ता दिखा रही हूं। sadar bazar की जो रुई मंडी है ना, बिल्कुल उसके ठीक सामने वाली ये गली मिलेगी आपको। और यहाँ पर आपको हर तरह का फैब्रिक मिलेगा, सिल्क, बनारसी, चंदेरी, जिस भी तरह का पार्टी वियर फैब्रिक आप खरीदना चाहते हैं वो आपको ईजिली यहाँ पर मिलेगा। सबसे पहले मैं यहाँ पर रुकी थी, यहाँ पर मुझे ऑर्गेन्जा फैब्रिक नज़र आया था। आप देख सकते हो कितने सुंदर सुंदर प्रिंट में, डिजिटल प्रिंट में आपको ऑर्गेन्जा फैब्रिक मिल जाते हैं। ये मिलते हैं सिर्फ आपको पचास रुपये मीटर के हिसाब से। सिर्फ पचास रुपये मीटर में आप काफ़ी सुंदर सुंदर डिज़ाइनिंग में, कलर में ऑर्गेन्जा फैब्रिक यहाँ से परचेज़ कर सकते हो। ये मार्केट सिर्फ संडे को ही आपको लगी हुई मिलेगी। और ये देखो, ब्लैक वाला भैया ने एक नीचे से पीस निकाला था, इसमें ना बहुत सुंदर सुंदर पिंक कलर के फ्लावर बने हुए थे। मतलब ऑर्गेन्जा में तो आपको इतने सारे सुंदर सुंदर प्रिंट मिलते हैं ना, बहुत ही खूबसूरत आपको यहाँ पर वो मिलते हैं। तो चलिए नेक्स्ट यहाँ पर मैं आपको इस फैब्रिक के साथ लगने वाली लाइनिंग दिखा रही हूँ। भाई जो भी फैब्रिक होता है, सिल्क, बनारसी, नेट, सब तरह के फैब्रिक के लिए आपको यहाँ पर शंटून की, कॉटन की, हर तरह की लाइनिंग मिल जाती है। और इनकी प्राइस शुरू हो जाती है बीस रुपये मीटर के हिसाब से। बीस रुपये में मीटर, चालीस रुपये मीटर, साठ रुपये मीटर के हिसाब से आप यहाँ पर लाइनिंग भी ले सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर एक भैया ना नेट के दुपट्टे सेल कर रहे थे, अस्सी रुपये में एक और एक सौ पचास रुपये में दो नेट के दुपट्टे। आप क्वालिटी पास से देख सकते हो, बिल्कुल फ्रेश कलेक्शन आपको इसमें नज़र आता है। और भैया कह रहे थे कि ये डाई भी हो जाएंगे, आप किसी भी कलर में इसको डाई ईजिली करा सकते हो। तो देखो भाई वाइट है, वाइट का भी अच्छा काफ़ी लुक आता है नेट के दुपट्टे में। तो यहाँ पर मैं आपको एक सौ पचास रुपये मीटर के हिसाब से नेट का फैब्रिक दिखा रही हूँ, डिज़ाइनर सारा। इसमें आपको थ्रेड वर्क मिलेगा, सीक्वेंस वर्क मिलेगा। और ये जो नीचे गोटा पत्ती वाला नेट मैं आपको दिखा रही हूँ, ये मात्र आपको मिलता है पचास पचास रुपये मीटर के हिसाब से। और इसमें कलर देखो कितने सुंदर सुंदर प्यारे प्यारे कलर हैं। ये पिंक कलर बहुत प्यारा लग रहा था इसमें। तो इस तरह के फैब्रिक से आप अपनी डिज़ाइनर ड्रेसेस बना सकते हो, एज अ साड़ी नेट का फैब्रिक कट करा सकते हो। अब ये वाली नेट मैं आपको दिखा रही हूँ एक सौ पचास रुपये मीटर के हिसाब से। इसमें आपको बहुत सारे कलर मिल जाएंगे। मतलब एक नेट होगी ना जो उसमें डिज़ाइनिंग में, उसमें आपको आठ से दस कलर मिल जाएंगे। जैसे एक ही डिज़ाइनिंग में मैं अलग अलग कलर यहाँ पर देख रही हूँ। इसकी अगर आप लहंगा बनवाते हो, इसका स्कर्ट बनाते हो क्रॉप टॉप के साथ, तो देखो कितना सुंदर ये लगेगा। बाकी के कलर मैं आपको इस नेट में दिखा रही हूँ, ये सब आपको मिल जाते हैं एक सौ रुपये मीटर के हिसाब से। तो जिन लोगों का अपना बुटीक होता है, कटिंग टेलरिंग का काम करते हैं वो, तो ऐसे लोगों के लिए ये मार्केट काफ़ी यूज़फुल है, क्योंकि काफ़ी सस्ता डिज़ाइनर फैब्रिक आपको यहाँ से ईजिली मिल जाता है। यहाँ पर साठ साठ रुपये पर मीटर के हिसाब से मैं जॉर्जेट फैब्रिक देख रही हूँ। सब में आपको जरी वाला वर्क मिलेगा, थ्रेड वर्क मिलेगा, मिरर वर्क मिलेगा, सारा जॉर्जेट में। आप जितने भी इसमें कलर देखोगे ना, सबके कलर तो अलग हैं ही हैं और साथ ही साथ सबकी एम्ब्रॉयडरी भी आपको अलग अलग मिलती है। देखो ये आपको साठ साठ रुपये पर मीटर के हिसाब से यहाँ पर फैब्रिक मिल जाता है। क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है इस फैब्रिक की। मैं भी बहुत सारा फैब्रिक यहाँ से परचेज़ करके लाती हूँ और अपने सूट वगैरह सिलवाती हूँ उनमें से। तो यहाँ पर आप सारा कलर का इसमें चॉइस ऑप्शन ले सकते हो। तो इस तरह का फैब्रिक आपको इस मार्केट में संडे के दिन मिलता है। यहाँ पर मैं आपको सारा कलेक्शन दिखा रही हूँ कि हर शॉप पे आपको नेट मिल जाएगी, ऑर्गेन्जा मिल जाएगी। नेक्स्ट यहाँ पर मुझे एक सीक्वेंस वर्क की net fabric नज़र आई थी एक सौ बीस रुपये मीटर के हिसाब से। कलर देखो भाई, पीच कलर है, रेड, ग्रीन, येलो और सबका फेवरेट ब्लैक कलर भी आपको इसमें मिल जाएगा। यहाँ पर ग्रे कलर भैया ने सबसे ऊपर रखा हुआ था, तो मैंने भैया को बोला कि भैया इसी को खोल कर दिखा दो, तो भैया कह रहे थे ये बड़े पने में आपको मिलेगा। जो लोग कटिंग टेलरिंग जानते हैं ना वो समझते होंगे हाँ भी बड़ा पना क्या होता है। तो भैया इसका पना मुझे पूरा चेक करा के दिखा रहे थे, काफ़ी लंबा चौड़ा है। अगर आपकी कुर्ती दो मीटर में बनती है ना तो बड़े पने में वो आपकी कुर्ती डेढ़ मीटर में बन जाएगी। रफली आइडिया मैं आपको दे रही हूँ कि हाँ भी पना क्या होता है। नेक्स्ट यहाँ पर भैया ना सौ सौ रुपये के कट पीस सेल करते हैं। हमेशा ही कट पीस आपको सौ सौ रुपये में मिल जाते हैं। और जैसे आ, कोई साड़ी होती है ना, जैसे सिल्क की, कॉटन सिल्क की, पेपर सिल्क वाला फैब्रिक होता है, वो सारे फैब्रिक आपको मिल जाते हैं साड़ी वाले फैब्रिक में। ये सारे कट पीस आपको मिलते हैं मात्र सौ सौ रुपये में, ठीक है। तो इनके पास इतने सारे कलर ऑप्शन आपको डिज़ाइनिंग्स में मिल जाता है। भैया का पूरा बंडल देख सकते हो, हाँ भाई कितने कितने बड़े बड़े मोटे मोटे बंडलों में आपको बंधे हुए नज़र आते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पर ये वाले भैया ना सिल्क की साड़ियाँ भी सेल करते हैं, जिनकी रेंज होती है सिर्फ एक एक हज़ार रुपये। तो जिस दिन संडे को मैं गई थी ना, उस दिन हल्की हल्की बारिश हो रही थी, तो शॉप वाले भैया ना हल्का हल्का कम कम ही कलेक्शन अपना यहाँ पर लग डिस्प्ले कर रहे थे कि भाई बारिश में गंदा ना हो जाए वो। फिर भी मैंने पूरी कोशिश की आप लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा कलेक्शन को कवर करने के लिए। ये वो ही सौ सौ रुपये वाले कट पीस मैं आपको दिखा रही हूँ, इसमें से अच्छी खासी कुर्ती बन जाती है। साथ ही यहाँ पर आपको पचास पचास रुपये में प्लेन जॉर्जेट का फैब्रिक भी मिल जाता है और लाइनिंग तो आपको मिलेगी ही मिलेगी। अगर आप उन कट पीस को नहीं खरीदना चाहते, कॉटन, रेयॉन और भी अलग अलग फैब्रिक में आपकी जो भी चॉइस हो, पसंद हो, वो आपको फैब्रिक मिल जाते हैं। मतलब इस मार्केट में ना इस तरह की ढेरी लगी हुई आपको कपड़ों की नज़र आती है। यहाँ पर मैं पचास पचास रुपये मीटर में फैब्रिक देख रही हूँ सारे, लेकिन ये वाला जो फैब्रिक है मेरे हाथ में डिजिटल प्रिंट का फ्लावर वाला बहुत प्यारा था। मतलब इसकी जैसे अब जैसे सर्दियाँ आ रही है ना, तो मोटे कपड़े में अगर आप कोई ड्रेस बनाना चाहते हो, स्कर्ट बनाना चाहते हो क्रॉप टॉप के साथ, तो ये वाला फैब्रिक बहुत अच्छा जाएगा किसी टीनेज गर्ल के लिए। तो इस तरह के फैब्रिक के साथ आपको इस तरह की डिज़ाइनर लेसेस भी यहाँ से ले सकते हो। यहाँ पर लेसेस की रेंज दो रुपये मीटर के हिसाब से स्टार्ट हो जाती है, लेकिन मैं आपको यहाँ पर दो सौ रुपये में नौ मीटर लेस के बंडल दिखा रही हूँ, भैया ने यहाँ पर डिस्प्ले किए हुए थे। तो जितनी भी डिज़ाइनिंग देख रहे हो सारी आपको फ्रेश क्वालिटी में मिलती है। दो सौ रुपये में आपको नौ मीटर लेस मिल जाती है। यहाँ पर अपनी चॉइस से आप ले सकते हो, एक मीटर, दो मीटर, तीन मीटर, जितनी भी आपकी रिक्वायरमेंट हो उस हिसाब से आप ले सकते हो। जैसे कि मैंने कहा बारिश आ रही थी तो भैया ने यहाँ पर अपने पैक ना खोले नहीं थे, फिर भी मैं आपको इनकी पॉलीथीन में से दिखा रही हूँ किस तरह की डिज़ाइनिंग लेसेस में आपको मिल जाती है। देखो ये क्रोशिए वाली लेस आपको यहाँ पर मिल जाएगी, येलो कलर इसमें नज़र आ रहा है। और ये जो आप समोसे वाली लेस देख रहे हो ना, सिल्वर और गोल्डन कलर में, ये आपको दो रुपये पाँच रुपये मीटर के हिसाब से मिल जाती है। यहाँ पर ये रेड कलर की लेस देख रहे हो फ्लावर वाली थ्री डी स्टाइल में, ये आपको दस रुपये मीटर के हिसाब से मिल जाती है। मतलब लेस का, बटन का, पैचेस का सारा आपको बहुत कलेक्शन यहाँ पर देखने को मिलता है। कटिंग टेलरिंग वाले लोग यहाँ पर ज़रूर विजिट करें अपने बुटीक के लिए, आप यहाँ से अच्छी सस्ती शॉपिंग कर सकते हो। और अगर आप घर में टेलरिंग का शौक़ रखती हो तो आप यहाँ से काफ़ी अच्छी शॉपिंग कर सकते हो। देखो अब ये कितनी चौड़ी वाली लेस मैं आपको दिखा रही हूँ, क्रोशिए वाली कितनी चौड़ी लेस है, जैसे प्लाजो में लगी होती है, आपको सूट के बॉटम में लगानी है, कर्टेन में लगानी है, बेडशीट में लगानी है बनाने के लिए उन्हें, तो आप यहाँ पर पचास पचास रुपये मीटर के हिसाब से इतनी छोटी बड़ी चौड़ी लेस भी यहाँ से परचेज़ कर सकते हो। काफ़ी सारी डिज़ाइनिंग आपको इनमें मिल जाती है। कुछ इस तरह के कट पीस भी आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। ये कुछ ना net fabric, कॉटन वाला जो फैब्रिक होता है ना, बिल्कुल नेट में देख रहे हो, हल्का हल्का सा इसमें दिख रहा है, तो इसके इस तरह के कट पीस भी आपको मिल जाते हैं। लेकिन मुझे क्रोशिए वाली लेस बहुत प्यारी लग रही थी, ये आपको दस पंद्रह बीस रुपये मीटर के हिसाब से मिलती है। मतलब सबके प्राइस अलग अलग होते हैं। कट पीस की तो यहाँ पर बहुत सारे ढेरी आपको नज़र आती है, तो अपनी ज़रूरत के हिसाब से आप यहाँ से परचेजिंग कर सकते हो। तो अब मैं आपको बता देती हूँ कि इस मार्केट को Green market क्यों कहा जाता है। देखो भाई, Green market इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर ना आर्टिफिशियल फ्लावर की शॉप होती है सारी, जो कि मंडे टू सैटरडे ओपन होती हैं। संडे को ज़्यादातर शॉप बंद होती हैं, शॉप बंद होती हैं इसलिए लोग यहाँ पर कपड़े वगैरह सेल करते हैं। लेकिन इस मार्केट को भी sadar bazar की green market के नाम से ही जाना जाता है संडे के दिन भी। तो आर्टिफिशियल फ्लावर्स की वजह से इस मार्केट को Green market कहते हैं। तो नेक्स्ट मैं यहाँ पर आपको दस रुपये मीटर के हिसाब से एक कट पीस की लेस दिखा रही हूँ। अलग अलग कलर में आपको मिल जाती हैं, कई जगह पाँच पाँच रुपये मीटर के हिसाब से भी आपको मिल जाती है। इसमें बहुत सारे कलर थे भाई। देखो मैं कह रही थी ना, जो लोग कटिंग टेलरिंग जानते हैं उनके लिए तो ये बहुत ही खजाने वाली मार्केट है। आप अलग अलग तरह की अपनी क्रिएटिविटी दिखा सकते हो, सस्ता सस्ता कलेक्शन यहाँ से परचेज़ करके। और यहाँ पर ना बहुत सारे डिज़ाइनर पार्टी वेयर ड्रेसेस भी आपको मिल जाती हैं। मतलब एक हज़ार रुपये से तीन साढ़े तीन हज़ार रुपये तक आप यहाँ पर ड्रेसेस खरीद सकते हो, जो कि आज की वीडियो में मैं आपको नहीं दिखा रही हूँ। तो यहाँ पर भी आपको सब तरह का सामान मिलता है, मतलब पार्टी वेयर आप स्लीपर भी ले सकते हो। यहाँ पर जितने भी आप स्लीपर देख रहे हो, ये भैया ने ना एक सौ रुपये में दो जोड़ी बताए थे, मतलब डेढ़ सौ रुपये में आप दो जोड़ी सैंडल पार्टी वेयर यहाँ से खरीद सकते हो। हर संडे को ना यहाँ पर नया नया कलेक्शन आता है, ज़रूरी नहीं है कि ये जो कलेक्शन मैं आपको दिखा रही हूँ कि नेक्स्ट टाइम भी आपको यही मिल जाएगा, हो सकता है ये भी मिल जाए और ना भी मिले, और इससे अच्छा कलेक्शन भी आप यहाँ से खरीद सकते हो। कितनी प्यारी प्यारी फुटवियर लग रही थी मुझे, सारी न्यू पैकिंग में थी, आपको मैं इनकी पैकिंग भी दिखा रही हूँ। तो भैया जस्ट अपनी शॉप यहाँ पर स्टार्ट ही कर रहे थे, भैया ने अपने बोरे में से यहाँ से कुछ चप्पलें निकालनी शुरू ही की थी, लेकिन आप देख सकते हो कितना सारा कलेक्शन आपको मिलेगा। तो ये वाली कुछ मुझे स्लीपर काफ़ी अच्छी लगी थी, मतलब ब्राइडल लुक में अगर आप सस्ता कलेक्शन खरीदना चाहते हो स्लीपर में, वो भी आपको इजीली मिल जाता है। और net fabric की तो इतनी भरमार है यहाँ पर, आपको हर तरह का अलग अलग डिज़ाइन में, क्वालिटी, वैरायटी, कलर में नेट मिल जाती है। देखो ये नेट भी आपको सिर्फ पचास पचास रुपये मीटर के हिसाब से मिल जाती है। भाई अब आप इसमें साड़ी बनाओ, लहंगा बनाओ, गाउन बनाओ या अपने टेलर से बनवाओ, सस्ता कपड़ा लेकर, साथ ही साथ आपको लाइनिंग हर स्टॉल पर, हर शॉप पर मिल जाती है। जो भी फैब्रिक आप लोगे उसकी शैंटून में, कॉटन में आपको लाइनिंग इजीली मिल जाएगी। यहाँ पर मैं आपको नेट के फैब्रिक दिखा रही हूँ अलग अलग कलर में, मतलब कलर तो इतने सारे होते हैं ना इनमें, बहुत प्यारी लगती है, बिल्कुल कलरफुल मार्केट ये लगती है। तो green market इसका नाम सही दिया हुआ है। तो यहाँ पर मैं कुछ ये शंटून फैब्रिक देख रही हूँ, अच्छी क्वालिटी वाला, जो बीस तीस रुपये मीटर होता है ना, उसकी क्वालिटी थोड़ी डाउन होती है, लेकिन अब अगर आप पचास साठ रुपये मीटर वाला लाइनिंग खरीदते हो तो उसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है। यहाँ पर जॉर्जेट फैब्रिक में आप कलर देखो कितने प्यारे प्यारे ना, मतलब आंखों को सुकून मिलता है कलरफुल सी चीज़ें देखकर। तो ये आपको जॉर्जेट फैब्रिक में फैब्रिक मिल जाता है एम्ब्रॉयडरी के साथ। तो सारा कलेक्शन मैं आपको कोशिश कर रही हूँ दिखाने की। तो अभी तक तो मैंने आपको डिज़ाइनर फैब्रिक दिखाया था, अगर आपको कुछ कैजुअल फैब्रिक लेना है कॉटन में, रियॉन में, तो ये भी आपको इजीली मिल जाता है। इनकी रेंज अस्सी रुपये मीटर के हिसाब से स्टार्ट हो जाती है। जैसे कुर्ती बनानी है, पैंट प्लाजो बनाना है, कॉर्ड सेट बनाना है, नाइट सूट बनाना है और बच्चों की छोटी छोटी फ्रॉक्स बनानी है, मतलब अगर आप नई नई कटिंग टेलरिंग सीख रहे हो ना, तो सस्ता सस्ता फैब्रिक आप इस मार्केट से परचेज़ कर सकते हो। अभी एंड की लोकेशन भी मैं आपको इसकी मैं दिखाऊंगी कि हाँ भाई इसकी लोकेशन आपको sadar bazar में कहाँ मिलेगी। यहाँ पर मैं सैटिन का फैब्रिक देख रही थी, ये भैया ने मुझे एक सौ बीस रुपये मीटर बताया था और क्वालिटी इनकी काफ़ी प्यारी थी, मतलब मेरे हाथों से फिसले जा रहा था, जैसे मक्खन फिसलता है ना हाथों से, इतना प्यारा सैटिन का फैब्रिक था ये, काफ़ी सॉफ्ट क्वालिटी में। तो यहाँ पर भैया ने अपने दो तीन पीस ही खोले हुए थे ड्यू टू रेन। और यहाँ पर भैया के पूरे पूरे बंडल आप देख सकते हो किस तरह के कलर डिज़ाइन ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पर सीक्वेंस वाला फैब्रिक भी मैंने देखा था। नेक्स्ट यहाँ पर मैं सिर्फ चालीस चालीस रुपये मीटर की नेट देख रही हूँ। देखो ये जो रेड वाली नेट है ना, सिर्फ चालीस रुपये मीटर में है।
और इसमें आपको बहुत सारे कलर मिल जाते हैं, ब्लू, पिंक, ऑरेंज, येलो, मतलब कलर तो आपको बहुत सारे हर फैब्रिक में ऑलमोस्ट मिल जाते हैं। तो यहाँ पर मुझे ये वाला फैब्रिक कुछ अच्छा लग रहा था, मतलब मल्टी शेड में ना काफ़ी प्यारा था। जॉर्जेट तो नहीं था, भैया ने इसका ना मुझे कुछ नाम बताया था, मैं भूल गई हूँ उसका नाम क्या है, लेकिन ये मल्टी शेड में ना काफ़ी प्यारा मुझे फैब्रिक लग रहा था। और मैं सोच रही थी कि मैं इसको ख़रीदूँ या ना ख़रीदूँ, ख़रीदूँगी तो क्या बनवाऊँगी, तो फिर भी मुझे कुछ आइडिया नहीं था। फिर भी मैंने ये दो मीटर फैब्रिक ख़रीद ही लिया था कि भाई कुछ ना कुछ तो बन ही जाएगा इसमें से, क्योंकि वो काफ़ी प्यारा लग रहा था। और इन्हीं के पास ना कुछ कॉटन बेस्ड ये फैब्रिक था जो कि काफ़ी सुंदर डिज़ाइनिंग में था। आप इसमें बीच में देख रहे हो ना, और बड़े बड़े ये फूल आपको नज़र आ रहे हैं। तो ये भी आपको चालीस पचास रुपये मीटर के हिसाब से मिल जाता है। फैब्रिक के साथ साथ आपको हैंडलूम कलेक्शन भी काफ़ी मिल जाता है। यहाँ पर ना जो बिल्कुल न्यू बॉर्न बेबी होते हैं ना, उनके ब्लैंकेट मिल रहे थे, कंबल मिल रहे थे सिर्फ सौ सौ रुपये में, और सारे फ्रेश थे। ये कुछ लाइट शेड में थे और कुछ डार्क शेड में थे, और इनकी क्वालिटी इतनी सॉफ्ट थी ना, हाँ भी लग रहा था कि हाँ भाई छोटे से बच्चे के लिए काफ़ी प्यारे रहेंगे, उसके लिए कंफर्ट वाले रहेंगे। तो यहाँ पर मैं इसकी सारी आपको डिज़ाइनिंग दिखा रही हूँ, डार्क शेड भी आपको इसमें मिल जाते हैं। और अभी मैं इसका आपको टैग भी दिखाऊंगी। देखो बिल्कुल फ्रेश कलेक्शन ये आपको मिलता है। तो मात्र सौ सौ रुपये में आप यहाँ पर बच्चों के ब्लैंकेट और bed sheet, sofa cover, cushion cover, दुपट्टे, मतलब बहुत सारी चीज़ें आपको इस मार्केट में मिलती हैं। ऐसा नहीं है कि जो कुछ मैंने आपको दिखाया सिर्फ वो ही वो मिलेगा। जब आप मार्केट में आते हो भाई असलियत तो आपको जब पता चलती है मार्केट की। वीडियो में तो हम लोग आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया ही दे पाते हैं ताकि आपको पता चल जाए कि किस मार्केट में क्या मिल रहा है। यहाँ पर ये बेडशीट आपको मिल जाती है डेढ़ सौ दो सौ रुपये के हिसाब से। अब मैं आपको यहाँ पर bara tooti chowk से इस मार्केट का रास्ता दिखा देती हूँ। ये सामने आप बिल्कुल sadar bazar का bara tooti chowk देख रहे हो। तो इस, इससे जब आप आगे आते हो ना धीरे धीरे करके, यहाँ पर आपको एक एम एम सिंह डॉक्टर का बोर्ड नज़र आएगा, ग्रे बिल्डिंग नज़र आएगी और यहाँ पर बाहर फैब्रिक सेल होता हुआ नज़र आएगा। फिर आप पहचान जाओगे कि हाँ भाई आप sadar bazar की green market में पहुँच चुके हो। तो चलिए आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then bye, जय माता की।